हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और mini Gardening पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरे आज की वीडियो की शुरुआत मेरे इन सुंदर सुंदर फूलों के साथ। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बातें करूंगी कि सर्दियों में हम अपने पेड़ पौधों की देखभाल कैसे करें, क्योंकि सर्दियों के मौसम में पेड़ पौधे भी ठंड से ठिठुरने लगते हैं और मौसम का जो ये बदलाव होता है पेड़ पौधे भी महसूस करते हैं। खुश्क और सर्द हवाएं पौधों को नुकसान पहुंचाती हैं, तो ऐसे में यह जानना ज़रूरी है कि हम उनको सर्दी से कैसे बचाएं। और कोहरे और पाले से पौधे धीरे धीरे सिकुड़ने लगते हैं और अंत में ख़राब हो जाते हैं। तो इसलिए सर्दियों में पौधे आपसे एक्स्ट्रा केयर मांगते हैं। और अगर आप भी सर्दियों में अपने पौधों को ख़राब होने से बचाना चाहते हैं तो समय रहते उनकी देखभाल के लिए कुछ ज़रूरी बातों पर हमें ध्यान देना चाहिए। तो सबसे पहले पौधों को खाद और पानी की कमी नहीं होनी चाहिए और धूप भी पौधों को अच्छे से मिलनी चाहिए। इसके अलावा सर्दियों में तापमान में गिरावट के हिसाब से ही पौधों की देखभाल करनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा सर्दी पड़ने पर जो गमलों की मिट्टी होती है फ्रेंड्स वो जम जाती है और जब हम उसमें पानी डालते हैं गमलों में तो मिट्टी जो है पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है और पानी जो है पौधों की जड़ों तक अच्छे से नहीं पहुंच पाता है। तो इससे क्या होता है, पौधे सूख जाते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, पौधों की गुड़ाई करते रहना चाहिए। गुड़ाई करने से क्या होता है, ऑक्सीजन पौधों की जड़ों तक अच्छे से पहुंच जाती है, पौधों की जड़ों में हवा लग जाती है और मिट्टी भी भुरभुरी हो जाती है। तो जब हम उसमें पानी डालते हैं तो मिट्टी जो है पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले कर देती है और पौधों की जो है अच्छे से ग्रोथ होती है। जैसे ही आपको दिखाई दे कि इसकी गमले की मिट्टी जम गई है तो गमले की मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई करके उसमें जमी हुई जो पत्तियां होती हैं और घास होती है और आसपास में जो सूखे पत्ते पुराने होते हैं और ख़राब पत्ते होते हैं और सूखी टहनियाँ होती हैं उनकी छटाई कर देनी चाहिए और बेकार की चीज़ों को निकाल देना चाहिए। उससे क्या होता है फ्रेंड्स, plants की जो है सफाई हो जाती है और plants को जो है धूप भी अच्छे से मिल जाती है। और सर्दियों में धूप भी तेज़ नहीं होती है और पौधों में नमी तो रहती है ऐसे में। तो ऐसे में फ्रेंड्स हमें पौधों को गर्मियों की तुलना में पानी कम देना चाहिए सर्दियों में, और पानी तभी देना चाहिए जब गमले की जो मिट्टी की ऊपर की लेयर जो होती है वो थोड़ा सूख जाए, तभी उसमें पानी देना चाहिए। हमेशा चेक करके पानी देना चाहिए सर्दियों में प्लांट को। जब मिट्टी के ऊपर की लेयर सूख जाए तभी पानी देना चाहिए। और अगर आपको ऐसा लगे कि अभी मिट्टी गीली है तो प्लांट को पानी नहीं देना चाहिए। और अगर आप ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर बर्फ़ गिरती है तो पौधों को आप ऐसी जगह पर शिफ्ट कर दें जहाँ पर उन पर बर्फ़ और पाला न गिरे और उन्हें धूप भी मिलती रहे। और अगर आपके पास घर में ऐसी जगह की कमी है तो आप उनको बर्फ़बारी और पाले से बचाने के लिए पॉलीथीन या कपड़े या कार्डबोर्ड या किसी भी चीज़ से आप उनको ढक सकते हैं।
ऐसा करने से आपके पौधे बचे रहेंगे और मुरझाएंगे भी नहीं। फ्रेंड्स, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो ज़्यादा सर्दी पड़ने पर मुरझा जाते हैं, तो ऐसे पौधों को आप कमरे में, बालकनी में या खिड़की में रख सकते हैं। बस ध्यान रखें कि उनको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर उनको बाहर की लाइट और हवा मिले। और फ्रेंड्स, जैसे तुलसी होती है, तुलसी का पौधा होता है सर्दियों में अक्सर सूख जाता है, तो तुलसी के पौधे को भी अगर आप शाम होते ही जैसे धूप छिपती है और जैसी रात होनी स्टार्ट होती है, आप कपड़े से ढक दें और फ्रेंड्स और टाइम टाइम पर आप उसकी गुड़ाई करते रहेंगे तो आपकी तुलसी सर्दियों में भी कभी सूखेगी नहीं और सर्दियों में भी हरी भरी रहेगी। सर्दियों के मौसम में गुलाब पर खूब फूल खिलते हैं, लेकिन जहाँ पर बहुत ज़्यादा एकदम जमा देने वाली ठंड पड़ती है तो वहाँ पर गुलाब को ठंड से बचाने के लिए उसकी एक्स्ट्रा देखभाल करने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में आप गुलाब को कार्डबोर्ड बॉक्स से ढक सकते हैं या प्लास्टिक बॉक्स से ढक सकते हैं, कपड़े से ढक सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आप ध्यान रखें गुलाब के पौधे को आप कभी भी पॉलीथीन से न ढकें। और फ्रेंड्स, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो सर्दियों की बारिश से ख़राब हो जाते हैं, तो ऐसे पौधों को आप ऐसी जगह पर शिफ्ट कर दें जहाँ पर उन पर बारिश न पड़े। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा वंडरिंग जू का प्लांट है, इसे मैंने खुले में हैंग कर रखा है और इसकी पत्तियों का कलर देखिए फेड सा हो गया है, क्योंकि फ्रेंड्स इस पर पाला गिरता है। और ये मेरा दूसरा वंडरिंग जू का पौधा है, इसका पत्तियों का कलर देखिए फ्रेंड्स, एकदम बिल्कुल भी इसका कलर फेड नहीं हुआ, कितना सुंदर है। क्योंकि फ्रेंड्स इस पर पाला नहीं गिरता, इसे मैंने पोर्च के नीचे रखा है और इसका कलर पत्तियों का बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। तो इससे पता चलता है कि plants पर जो है ठंड का, पाले का कितना इफेक्ट पड़ता है फ्रेंड्स। और मैंने ये यहाँ पर रखा है, इस पर फ्रेंड्स हल्की फुल्की सुबह की आधा घंटे की धूप भी पड़ती है और इस पर दोपहर की धूप भी नहीं पड़ती है और इस पर पाला भी नहीं गिरता और इसकी पत्तियों का जो कलर है बिल्कुल भी फेड नहीं हुआ है। तो इसको, इससे पता चलता है कि जो ठंड होती है, ठंड से प्लांट को कितना इफ़ेक्ट पड़ता है। फ्रेंड्स, जो हमारे इंडोर plants होते हैं उनकी भी हमें सर्दियों में थोड़ा देखभाल करनी पड़ती है। तो उनको फ्रेंड्स हफ्ते में एक बार आप धूप में ज़रूर रखें, क्योंकि अंदर भी काफ़ी ठंडा होता है, तो plants जो होते हैं ज़्यादा ठंड से अंदर भी ख़राब हो जाते हैं। तो आप उन्हें टाइम टाइम पर धूप दिखाते रहें, धूप में रखते रहें, तो उससे आपके इंडोर प्लांट जो है ठंड में भी कभी ख़राब नहीं होंगे। और फ्रेंड्स आप पानी का भी ध्यान रखें, आप इंडोर plants पर पानी तुम बीस पच्चीस दिन के बाद ही दें, क्योंकि फ्रेंड्स अंदर पानी सूखता तो नहीं है, मिट्टी में नमी बनी रहती है। तो अगर आप पानी ज़्यादा देंगे, मिट्टी ज़्यादा गीली रहेगी, तो इंडोर plants की जो जड़ें होती हैं उनमें ज़्यादा गीली रहने से फंगस लग जाता है और जड़ें गलनी शुरू हो जाती है और इंडोर plants मर जाते हैं। तो फ्रेंड्स पानी का भी ध्यान रखना चाहिए और इंडोर plants को जो है धूप भी दिखाते रहने चाहिए टाइम टाइम पर, तो आपके जो इंडोर plants हैं वो winter में भी आपके ख़राब नहीं होंगे।
फ्रेंड्स, सर्दियों में पौधों को पानी का भी बहुत ध्यान रखना चाहिए। पौधे की गमले की मिट्टी को पहले चेक कर लें, जब मिट्टी के ऊपर की लेयर सूख जाए तभी आप पौधों में पानी दें, क्योंकि फ्रेंड्स सर्दियों में धूप तेज़ तो होती नहीं है और मिट्टी एकदम से सूखती नहीं है, मिट्टी में नमी बनी रहती है, तो पानी जल्दी जल्दी नहीं देना चाहिए। पानी तभी देना चाहिए, पहले चेक कर लेना चाहिए कि मिट्टी के ऊपर की लेयर सूख गई। जब मिट्टी के ऊपर की लेयर सूख जाए तभी पानी दें, क्योंकि फ्रेंड्स अगर पौधों की गमले की मिट्टी एकदम गीली रहेगी, हर समय गीली रहेगी, तो जड़ों में जो है रूट रॉट होने का खतरा रहता है, जड़ों में फंगस लग जाता है और जड़ें धीरे धीरे गल जाती है और plants जो है ख़राब हो जाता है। तो पानी का भी ध्यान रखना चाहिए। और फ्रेंड्स, winter के कुछ फ्लावरिंग plants ऐसे भी होते हैं जो पाले और धूप से ख़राब होते हैं, तो आप उनको ऐसी जगह पर रख दें जहां पर उन पर पाला और धूप ना पड़े। तो फ्रेंड्स, हमारे पेड़ पौधे भी मौसम के बदलाव को महसूस करते हैं और वो हमसे एक्स्ट्रा केयर चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम अपने पेड़ पौधों की देखभाल मौसम के बदलाव के हिसाब से करते रहेंगे तो हमारे पेड़ पौधे कभी ख़राब नहीं होंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई नई वीडियोज़ आप तक पहुंच सके। Thank you, नमस्कार।